हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दोस्त विवेक सक्सेना और आप सभी लोग देखरो वी के रहा चैनल तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ एक अप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है सेम नोटिफिकेशन जी हां दोस्तों यह अप्लीकेशन क्या है कैसे उज़करते हैं और सीटिल पेम बात करने वाले है और यहां पर प्लिकेशन कर के ओपिन कर ले जीएगा अब यहां पर आपको कुछ ही चीज़े बताया जा रहा है जैसे कि देख सकते हो आप चाहो तो पढ़ सकते हो नहीं तो skip कर सकते हो और यहां पर तीर call option है या तो इस पर क्लिक कर सकते हो ओके कुछ इस तरीके से मैं इस पर क्लिक कर देता हूं उसके बाद यहां पर बोला कि आप जो SM notification को अपने Google account से sign in करिए या login करिए ओके तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा और अपने Google account पर क्लिक कर दीजिएगा और आपका account यहां पर login और sign up हो जाएगा ओके थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और उसके बाद यहां पर पूछ रहा कि आप एक पैरेंट हैं या चाइल्ड हैं या बिजनसमेन हैं मतलब जो भी हैं आप यहां पर अब यहां पर पैरेंट हो या चाइल्ड हो तो जो पूछ रहा आप उसको सिलिट कर लीजिए जैसे आप पैरेंट है तो पैरेंट पर सिलिट कर लीजिए और चाइल्ड है तो चाइल्ड पर तो चलिए मैं पैरेंट पर क्लिक कर देता हूं उसके बाद एक्सेप कर देता तो आपको allow पर क्लिक करना यदि यहां से permission open हो जाता है तो ठीक है नहीं तो आपको करना क्या है कि इस app पर जाना है और जैसे इस तरीके से प्रेस किये रहना है और app info में जाना है और यहां पर permission जो है allow कर देना permissions पर जाते हैं यहां पर दो permission allow करना है इसको मैं allow कर देता हूँ कुछ इस तरीके से क्योंकि कभी कभी permissions allow नहीं होता तो यहां पर settings में जाके permission allow करना पड़ता है अब यहां पर permission allow हो गया अब यह देख सकते हो pair आ रहा है मतलब बोला कि आप अपने बच्चे के phone से जो code है उसको यहां पर डालिए pair करिए ओके तभी यह phone connect होगा तो अब code कैसे मिलेगा दोस्तों जैसे आप अपने बच्चे के phone में इस app को install करते हो और code देखना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से यहां पर बताया गया है बट मैं आपको बता देता हूँ अब यहां पर यह parent का phone हो गया ओके और दूसरा phone आप अपने बच्चे के phone में इस application के install करिएगा और code निका लिएगा अब code कैसे निकालना जैसे कि आप child हैं तो यहां पर code generate हो जाएगा और अभी जब code हम डाल रहे थे parent के रूप में तो यही code enter करना पड़ेगा और जैसे ही आप इस code को enter करोगे parent वाले section में तो आप दोनों लोग का phone connect हो जाएगा मतलब child का और parent का तो उससे क्या होगा कि parent आपके phone को child के phone को आसानी से दे करते हैं तो काफी अच्छा application है अब यह दिचाहती में बिल्कुल connect करके दिखाऊं detail में वीडियो बनाओं तो दोस्तों इस वीडियो पर सव लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताईएगा तो मैं detail वीडियो बना दूंगा उमीद करता हूं आपको समझ में आ गया अच्छा लगो तो लाइक कर सकते हैं और चैनल पर ने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गारा